Welcome back to my YouTube channel GYAN Tech Series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप एसबीआई का योनो ऐप यूज कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जैसे आप अपने yono sbi ऐप पर अपने अकाउंट को लॉगिन करते हैं या फिर रजिस्टर करते हैं तो लॉगिन नहीं हो रहा है, ना ही रजिस्टर करने पर OTP आ रही है। OTP बहुत सारे लोगों पर नहीं आ रही है अकाउंट रजिस्टर करते समय। तो आज के इस वीडियो में आपको सही तरीका बताऊंगा कि आपके yono sbi पर login problem और साथ में योनो रजिस्टर्ड करते समय OTP problem कैसे सॉल्व करना है, कैसे फिक्स करना है, आज के इस वीडियो में सही तरीका बताने वाला हूं। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाकर अपने yono sbi ऐप को अपडेट करना होगा। दूसरा तरीका है मोबाइल की सेटिंग्स पर जाना है। अब आपके फ़ोन में जितने भी सेटिंग्स यहाँ पर होंगी सभी यहाँ पर ओपन होकर आ जाएंगी। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ऐप्स में क्लिक करेंगे। अब आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स इंस्टॉल है सभी ऐप्स यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, yono sbi के ऊपर क्लिक करेंगे, स्टोरेज में क्लिक करेंगे, क्लियर कैचे कर देंगे। बैक होके वापस आएंगे, परमिशन में क्लिक करके आपको सभी परमिशन को अलाउ करना है, फ़ोन और एसएमएस के परमिशन को खासकर अलाउ करना होगा। आपको इसके बाद करना है कि अपने फ़ोन को रिस्टार्ट करेंगे। फिर आपको ये ध्यान देना है कि जिस भी मोबाइल पर yono sbi ऐप यूज कर रहे हैं उसमें ही बैंक की रजिस्टर्ड सिम पड़ी होनी चाहिए। इसके बाद आपकी सिम को एक्टिवेट होना चाहिए। साथ में अगर फिर भी OTP नहीं आ रही है तो आपको अपने ब्रांच पर जाकर अपने बैंक के मोबाइल नंबर की केवाईसी करवानी होगी। केवाईसी करवाने के बाद आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.